Hello friends, welcome to the channel. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। pregnancy में बहुत लोगों को urine infection हो जाती है। ऐसा क्यों होता है और किस तरीके से हम सावधानी रख सकते हैं कि urine infection हमें ना हो? अगर urine infection हो गया pregnancy में तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं जिससे हमारा urine infection जल्दी ठीक हो जाए और जिसकी वजह से बच्चे पे कोई गलत असर ना पड़े। क्योंकि urine infection अगर हमें माता को अगर urine infection होता है तो शिशु को भी उसका इफ़ेक्ट हो सकता है। तो आइए हम इस सब्जेक्ट पे जानते हैं, क्योंकि आपके बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं और इसका आंसर देना ज़रूरी है और थोड़ा बहुत मैं अपना भी एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मेक श्योर कि वीडियो पहली बार देख रहे हो, चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस आपको मिलते हैं देखने के लिए जो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होते हैं। और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन दिमाग में चल रहा है तो मुझे पूछने में थोड़ा भी देर ना करें। आप मुझे इंस्टाग्राम से पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी मैं डीएम में सबसे बात करती हूँ, तो आप ज़रूर फॉलो कर लेना। यहाँ पे उसकी लिंक मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, तो आप फॉलो कर सकते हो कहीं से भी। तो चलिए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। कोई भी महिला जब pregnent होती है तो pregnancy में हर महिला की इम्यूनिटी सिस्टम थोड़ी सी वीक हो जाती है, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है वो थोड़ी सी वीक हो जाती है और इस टाइम में इन्फेक्शन जल्दी हमें लेता है, बहुत जल्दी अपने आगोश में ले लेता है। तो इस टाइम में आपको बहुत ही केयरफुल रहना पड़ता है, क्योंकि इस समय सिर्फ हमारे शरीर की बात नहीं होती है, हमारे अंदर जो छोटा सा बेबी होता है उसकी भी बात होती है। तो कोई भी माँ नहीं चाहेगी कि उसके बेबी को किसी भी तरह की दिक्कत हो, कोई परेशानी हो। तो इसके लिए कुछ चीज़ों को हमें हमेशा फॉलो करना होगा और ये चीज़ें अगर आप फॉलो करोगे तो आपकी pregnancy में आपको कभी urine infection नहीं होने वाला। और इन केस में अगर आपको हो भी गया तो मैं कुछ चीज़ें आपको बता रही हूँ, वैसा आप ज़रूर करें ताकि आपकी जो urine infection है वो कंट्रोल में आ जाए। तो सबसे पहला आपको करना क्या है, अपने हाइजीन का बहुत ख्याल रखना है। क्या होता है pregnancy में हमारी बॉडी में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, हर दो दो मिनट पे टॉयलेट जाने की इच्छा होती है और बहुत लोग तो टॉयलेट जाना पसंद नहीं करते हैं, दबा के बैठने लगते हैं। तो ये सबसे पहला कारण होता है जो आपको इन्फेक्टेड करता है आपको। तो आपको कभी भी अपने टॉयलेट को दबा के नहीं रखना है। इसके और भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं। इन्फेक्शन तो होता ही होता है, बट इससे आपको स्टोन की भी शिकायत हो सकती है, हो सकता है गॉल ब्लैडर में ही स्टोन हो जाए। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कभी भी अपने टॉयलेट को रोक के ना रखें, इसके बहुत साइड इफ़ेक्ट होते हैं। दूसरा, आपको बहुत पानी पीना है। अब pregnancy में बहुत लोग पानी पीना भी ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं। होता है किसी किसी की फिज़िकल कंडीशन वैसी ही होती है कि खाना पानी कुछ अच्छा नहीं लगता, कुछ डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से पानी पीना बंद कर देते हैं। तो पानी पीना बंद करेंगे तो हमारे अंदर की टॉक्सिन्स जो है वो यूरिन के थ्रू बाहर नहीं आएगी ना, तो वो अंदर रहती है, जिसकी वजह से एक और इन्फेक्शन पैदा हो जाता है अंदर। तो आपको बहुत अच्छा से पानी पीना है।
एटलीस्ट दो तीन लीटर तो पानी पीना ही है। इवन जितना आप पानी पियोगे pregnancy में उतना अच्छा होता है। थोड़ा थोड़ा सिप सिप करके जितना ज़्यादा आप पानी पी सकते हो पीजिए। तीन, आपको ये ध्यान रखना है कि कभी-कभी हमें हमारे पार्टनर से भी इन्फेक्शन हो जाता है, तो आपको आपके पार्टनर को भी हमेशा यही चीज़ हाइजीन मेंटेन करने के लिए बता के रखना है। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेंस, बहुत सारे मेंस हैं जो ज़्यादातर इस चीज़ों को समझ नहीं पाते हैं, तो आपको उनको ये चीज़ें बताना है। नंबर चार, आपको क्या करना है, कभी भी जो आपके अंडरगारमेंट्स है वो टाइट ना पहने और गीले ना पहने। Tight in the sense normal दिनों में फिटिक, फिटेड लोग पहनते हैं, लेकिन जब आप pregnent होते हो ना तो आपको एक दो साइज़ बड़ा ही अंडरगारमेंट्स यूज़ करना चाहिए, जिससे कि आपकी बॉडी जो है ब्रीथ कर पाए और हमेशा कॉटन के ही अंडरगारमेंट्स पहने, जिससे कि आपकी बॉडी के अंदर हवा पास हो पाए। तो वो जो सिल्क वाले या दूसरे साटन वाटन टाइप के जो अंडरगारमेंट्स आते हैं वो बॉडी को ब्रीथ नहीं करने देते, हमारी जो स्वेटिंग होती है वो बाहर नहीं निकल पाती और हमारी बॉडी में हवा भी नहीं लगती है, जिसकी वजह से भी हमें इन्फेक्शन हो सकता है। अब आपको तेल मसाला वाला खाना थोड़ा सा कम खाना है, क्योंकि ज़्यादा तेल मसाला वाला खाना खाओगे तो भी इन्फेक्टेड होने का खतरा होता है। बाहर का खाना अवॉइड करना है, क्योंकि बाहर का खाना pregnancy के लिए, pregnancy के दिनों में बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है, वो हाइजीनिक नहीं होता है, हेल्दी नहीं होता है। अगर बाहर का भी खाने की भी इच्छा करे तो वैसे ही जगह पे खाए जहाँ पे थोड़ा सा हेल्थ हाइजीन को मेंटेन किया जाए, लेकिन हमेशा नहीं, कभी-कभी। अब तो ये हो गई कि हम पहले कैसे इसको बच सकते हैं, लेकिन इन केस अगर आपको urine infection हो जाती है तो आपको क्या करना है। सबसे पहले urine infection हो तो ऑफकोर्स अपने आप को हाइजीन का मेंटेन करना है। दूसरा, आपको डॉक्टर के पास ज़रूर जाना है। डॉक्टर आपको कुछ मेडिसिन्स देते हैं, बहुत लोगों को खाने के लिए भी देते हैं और बहुत लोगों को अपने प्राइवेट पार्ट के अंदर रखने के लिए भी देते हैं, जिससे कि जो भी इन्फेक्टेड एरिया हो वो सही हो जाए और बेबी को भी कोई उसका साइड इफ़ेक्ट ना हो। नंबर तीन, कभी भी खुद से इंटीमेट वॉश का यूज़ नहीं करना है। अगर आपको इंटीमेट वॉश की ज़रूरत पड़ती है तो आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, वही इंटीमेट वॉश आपको लेना है। ऐसा कभी नहीं करना है कि उस ब्रांड का है अच्छा है, उस ब्रांड का है अच्छा है। जब आपको डॉक्टर देखते हैं वो आपको आपके प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग इंटीमेट वॉश अगर देते हैं, वो भी अगर आपको ज़रूरत है तो वो देंगे, उसी से आपको वॉश करना है। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, कभी भी अपने मर्जी से इंटीमेट वॉश यूज़ ना करें। उन दिनों में भी हमें किसी ब्रांड के इंटीमेट वॉश की ज़रूरत नहीं होती है। इन्फेक्शन में ही डॉक्टर ये सब बताते हैं, अगर हमें नीड है तो ही डॉक्टर बताते हैं, नहीं तो वो नहीं बताएंगे। तो कभी भी अपनी मर्जी से किसी भी ब्रांड का इंटीमेट वॉश ना ले, नहीं तो वो आपको उसका साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। इसके अलावा अगेन ढेर सारा पानी पिए, डॉक जो मेडिसिन डॉक्टर बताते हैं उसको सही टाइम पे खाएँ और अपना ख्याल रखें और थोड़ा बहुत चलना फिरना करें। हमेशा पब्लिक टॉयलेट से बचें, इवन हॉस्पिटल्स के भी टॉयलेट से बचें। हॉस्पिटल्स के भी टॉयलेट बहुत ही गंदे होते हैं और जितना हो सके हॉस्पिटल के टॉयलेट से आपको बचना चाहिए। यहाँ पे मैं अपनी एक एक्सपीरियंस बताऊंगी कि जब मेरा आईयूआई हुआ था, मैंने आप लोगों को बता रखा है अपने प्रीवियस वीडियो में आईयूआई की बातें। तो मेरा जब फर्स्ट pregnancy में आईयूआई हुआ था तो उस समय मुझे urine infection हो गया था। वो भी इस वजह से कि जब मुझे अल्ट्रासाउंड करना था तो मैं हॉस्पिटल के टॉयलेट में चली गई, क्योंकि उस समय बहुत ज़्यादा पानी पी पी के मैंने पेट बड़ा कर रखा था। मैं अल्ट्रासाउंड के लिए पानी पीना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसके बाद आपको अल्ट्रासाउंड के बाद टॉयलेट जाना ही जाना होता है। तो और वॉशरूम, हॉस्पिटल्स के वॉशरूम में कितने भी अच्छे हॉस्पिटल्स होते हैं इंडिया में बहुत गंदे ही होते हैं, तो हॉस्पिटल के वॉशरूम भी वैसे ही थे। तो आपको उस उस वजह से मुझे भी इन्फेक्शन हो गई थी। बट डॉक्टर ने मुझे मेडिसिन्स वगैरह जैसे दिया था, जैसे उन्होंने बताया था वो चीज़ें मैंने यूज़ की थी और मेरा ठीक हो गया था फिफ्टीन डेज़ में। सेवन डेज़ फिफ्टीन डेज़ की मेडिसिन चलती है, ठीक हो जाती है। तो आपको भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हमेशा अपना हाइजीन मेंटेन करें, हॉस्पिटल के वॉशरूम से बचें। अगर जाने की ज़रूरत भी पड़े तो कोशिश करें कि साफ़ जगह पे जाए। मतलब मैं कैसे आपको समझाऊँ, आप समझ सकते हो मैं क्या बोलना चाहती हूँ। इस तरीके से आप अगर थोड़ा सा ध्यान रखोगे अपना ना, तो आपका, आप और आपका बेबी दोनों ही हेल्दी रहेगा, सही रहेगा और ये जो इन्फेक्शन नाम की चीज़ है ना, वो कहीं ना कहीं दूर रहेगी। डोंट वरी, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए और आने वाले मेहमान का इंतज़ार कीजिए। बहुत ही यूनिक पल आप जी रहे हो। अगर आप टू बी अ मॉम हो तो बहुत ही यूनिक पल जी रहे हैं, तो उसको अच्छे से आप इंजॉय कीजिए, ज़्यादा टेंशन ना लीजिए, टेंशन से भी प्रॉब्लम्स होने लगती है। तो बहुत खुश रहने की कोशिश कीजिए और दिमाग को थोड़े से अच्छे अच्छी चीज़ों में लगाइए। इससे आप और आपका बेबी हमेशा हेल्दी रहेंगे, खुश रहेंगे और इन्फेक्शन फ्री रहेंगे, चाहे वो प्राइवेट पार्ट की हो या दिमाग की हो, सब चीज़ से फ्री रहेंगे। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then.